है लो फ्रेंड रदे राधी आज मैं आपको राजमा की रेसिपी जारी हूँ देने तो मैं राजमा का बना रही थी तो आप लोको से भी सियर लिए तो देखिए राजमा को क्या की थी रात बर में पानी में भींगो कर डाल दी थी यह बहुत अच्छी तरीके से फुल चुका है तो इसी से आज मैं आप लोगो बता रही हूं यह एक मीट मसाला है प्याज है पांच प्याज ले ली थी बड़े साइच का और कुछ मसाला है जुरूर बताईगा कैसा लगा वीडियो इसमें एक चमच लेना है कस्मीरी लाल मिर्च एक चमच इसमें हल्दी पाउडर एक चमच आपको धनिया पाउडर तीन मसाला ले लीजे और क्या करना है अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजे तीनों मसाला को और उसके बाद जब इस अब गैस पर कुकर चरहा चुकी हूँ तेल भी हमारा इसमें डाल चुकी हूँ अगर तेल गर्म हो गया है तो इसमें मैं एक शमच जीरा और दो से तीन थिशपता डालना है जब यह दोनों अच्छी तरीके से चटक जाएंगे तो फिर मैं जो प्याज काटके रखी हूँ प्याज को इसमें अड़ कीजिए थोड़ा सा हींग यूज कर रही हूँ क्योंकि चना हो मतर हो या फिर राजमा किसी भी चीज का सबजी बना रहे हैं तो उसमें आप हिंग का यूज कर सकते हैं जिससे कि आपको गैस नहीं बनेगा नमक टाल के ओ kişi जीतना प्याज काटके रखी था चुका है जब तक प्याज सॉफ्ट नहीं होता है तब तक इसको भूणना 있으 प्लेट में वह सारा मसाला टो एड़ा है। तो यह सॉफ्ट है यह सॉफ्ट हो जाएगा तो इसकोषण ये मसाला फेसना के यह आड़ कर साbreaker जब हरा सब्जी खाके बोड़ हो जाते हैं तो बीच बीच में मटर चना या राज में आप बनाई और बच्चों का तो खेर यह सब फैबरेट होता है उनलों को तो यह सब कहीं सब्जी अच्छा लगता है हरा सब्जी तो उनलों को पसंद नहीं होता है जादा तर यह सब बनाई है तो लोग भी बहुत खुस रहते हैं तो मैं बीच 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 बनाते रहती हूं तो हथा में एक दो तीन बार तो मैं ज़रूरी बना लेती हूं तो इसलिए मैं बना रही थी तो आप लोग से बीडियो शेयर की हूं दिखिए प्याज हमारा लगभग सॉप्ट हो चुका है लेकिन थोड़ा देर इसको और भूनना है अब नमक इसमें एड की हूं नमक के साथ इसको थोड़ा दर और भूनना है जब यह प्याज दम गोल्डन कलर का हो जाएगा ना तब इसमें मसाला डाल देंगे यही है कि मसाला है जो मैं भी दिखाएटी आपको मसाला के इसमें डाल के मसाला को डालने के बाद अच्छी तरफ बहुत ज्यादा ड्राय नहीं करना है बस थोड़ा देर इसको अची तरिके से बुनना है उसके बाद जो मैं राजमा रखी हूँ ना राजमा को भी इसमें डालके दोनों को एक साथ कुछ दिर बुनूँगे एक राजमा बनता है फ्रेंटियों कि हम पहले से स्टीम कर लेते हैं वह रखी हो है अच्छा तो एक बनता है और पानी हो बनाते यह बना है और असबल देखे आ net सबीका आबसते हाँ बराजमा के साथ पहल बना uneór पर देखिल नहीं को दोन आजो तक बुनाँगे राजमा मसाला दोनों को एक साथ कुछदे पांच मिनट तक बुनना है अबी मसाला अमारा और भुणादा फिरेंट तो मैं इसको न अब राजमा और मसाला को एक साथ भूनेंगे कुछ देर राजमा और मसाला को बहुत अच्छी तरीके से कुछ देर इसको भूनते रहना है जब यह पूरा तरीके से ड्राय हो जाएगा मतलब सुख जाएगा तेल छोड़ देगा तो समझेए कि आपका दोनों भूना चुका है तो मैं इसमें पानी डाल देना है पानी डालके आप इसको सीटी लगा दीजे धीमी आज पर अब यह मसाला है मीट मसाला जो मैं रखी थी पैकेट वाला वह है उसको घूल के इसमें डाल दीजे डालने के बाद अब इसको देखिए पानी मैं थोरा सा और डाली हूं कि राजमा तो कच्छ डाली थी न तो यह इसको ढ़क के कुछ दे इसी तरीके से भूनते रहे और देखिए बुनने के बाद मैं चार पान सीटी लगाई धीमी आज पर और इस तरीके से हमारा सबजी बनके तयार हो गया है अगर कच्छ राजमा का आप इस तरीके से बनाते हैं तो देखे राजमा हमारा बहुत ही अ कीजे की इन देखिए कि इतना अच्छा बनके तयार हो गया आज इसे राजमा सबजी बहुत अच्छा बनके तयार हुआ थ uniqu music यहीं पण्द होता है राजमा चना मतर बनाई है बहुत कूस होते हैं सब है कि इस तो यह आज मैं आप लोग से वडियो से र की हूं अगर अच् नेक्ट वीडियो में तब तक लिए थैंक यू सुमाच